Morning all of you, how are you all? Today I am going to start next video of chapter 3 of class 10. तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने पॉलिनेशन एंड फर्टिलाइजेशन पढ़ा था। ऑब्वियस सी बात है, जब पॉलिनेशन हो जाएगा एंड फर्टिलाइजेशन होगा तब क्या होगा, फॉर्मेशन ऑफ सीड होगा, है ना। तो वो डायरेक्टली सीड तो, अ, नहीं बनता, वो क्या होता है, फ्रूट के अंदर बनता है जनरली। तो वही है formation of fruit and seeds. तो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग द फर्टिलाइज एग, जिसको क्या बोलते हैं, जाइगोट बोलते हैं। एक सेल का होता है ये, डिवाइड सेवरल टाइम। अब ये एक सेल है तो हमेशा एक सेल का तो नहीं रहेगा ना, ये क्या करेगा, डिवाइड करेगा, तभी तो उसमें ग्रोथ होगा, तभी तो हमें विजिबल होगा। टू फॉर्म एन एम्ब्रियो, क्या बनेगा, डिवाइड करके जाइगोट डिवाइड करेगा, बहुत सारा सेल में, अ, डिवाइड कर जाएगा तो एम्ब्रियो बनेगा। तो with in the ovule, ovule के अंदर ही, ठीक है। तो आपको यहाँ देखना है, यहाँ आपको आई होप दिख रहा होगा ये क्या ओव्यूल है जहाँ पे एग था, ठीक है। तो यहाँ क्या है, जाइगोट, यहीं पे ये क्या करेगा, डिवाइड करेगा बहुत ज़्यादा टाइम, तो ओव्यूल के अंदर ही हो रहा है ये, ठीक है। नेक्स्ट है, uh, the, the ovule develops tough coat around it. तो आपको याद होगा सीड के ऊपर एक कोट होता था, सीड कोट बोलते थे ना उसको, तो वही बोल रहा है एक टफ कोट, यानी कि काफ़ी हार्ड कोट, अ, कोट मतलब इसके चारों तरफ सराउंडिंग में एक लेयर आ जाता है जो काफ़ी हार्ड होता है। And is gradually converted into seed. ये क्या बन, किसमें बदल जाता है, वो कवरिंग नहीं, उसके अंदर वाला पार्ट जो एम्ब्रियो में है वो किसमें बदल जाएगा, वो सी-, सीड में बदल जाएगा, जिसमें क्या होता है, बेबी प्लांट। आप ऐसे ही बोल सकते हो, बेबी प्लांट को एम्ब्रियो भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सीड में एम्ब्रियो होता है, या फिर ऐसा ही बोल सकते हो सीड में बेबी प्लांट होता है, बात एक ही है। In fact, all the eggs in the ovule present in the ovary of a flower get fertilized by male gametes from the pollen grain and grow to become seeds. ठीक है, तो ये बोल रहा है जितने भी एग्स होते हैं ओव्यूल में, देखो ये बात मैंने पहले ही बताई थी आपको कि यहाँ पे एक ज़रूरी नहीं है एक एग होगा, ठीक है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एग्स हो सकते हैं और जितने मेल गैमेट आएँगे सबसे ये फ्यूज़ हो जाएगा अलग-अलग, ठीक है, ऐसा नहीं कि सब एक ही में फ्यूज़ हो जाएगा, सब अलग-अलग फ्यूज़ होगा, क्योंकि आप जनरली देखो आप कोई भी, अ, सारे फ्रूट्स में एक सीड नहीं होता, किसी-किसी में होता है एक सीड, जैसे मैंगो हो गया उसमें एक ही सीड होता है, तो वो अलग बात है, लेकिन जनरली सब में क्या होता है बहुत सारे सीड्स होते हैं, तो इसका मतलब क्या है, बहुत सारे सीड एक जाइगोट से एक ही सीड बनेगा ना। अब ऐसा ऐसा बहुत सारा जाइगोट बन रहा है, यानी कि बहुत सारे एग्स होंगे, है ना, बहुत सारे एग्स का फर्टिलाइजेशन हुआ होगा किससे, मेल गैमेट से, तभी तो बहुत सारे सीड्स बन रहे हैं। तो नेक्स्ट क्या है, अ, तो सारे ओव्यूल्स का अगर फर्टिलाइजेशन होगा तो क्या होगा, मेल गैमेट, अ, पॉलन ग्रेन से आएगा तो फर्टिलाइजेशन होगा and grow to become seeds, और फिर सारे क्या बन जाएँगे, सीड्स में बन जाएँगे अगर फर्टिलाइजेशन सक्सेसफुल हुआ तो। नेक्स्ट है the ovary of a flower develops and become a fruit. देखो ये क्वेश्चन पूछा जाने वाला होता है कि ओवरी किसमें बदल जाता है। देखो आपका बोल रहा है कि ये जो ओव्यूल के अंदर जो एग था, वो किसमें बदल गया? वो सीड में बदला। लेकिन जो ओवरी था, ये पार्ट क्या है पूरा? ओवरी है है ना? ये आपको दिख रहा है ना, ये क्या है? ओवरी है। तो ये ओवरी किसमें बदल जाता है? ये बदल जाता है फ्रूट में जो हम खाते हैं, ठीक है? With seed inside it. Obvious सी बात है, अगर ये फ्रूट में बदल गया तो इसके अंदर वाला पार्ट क्या है? ये वाला पार्ट सीड में बदल जाएगा। तो जब फ्लावर का ओवरी फ्रूट में बदल गया, ठीक है, अब आ, उसके अंदर का जो एग था वो सीड में बदल गया, तो बाकी सारे पार्ट्स का क्या होगा? तो other parts of a flower जैसे सेपल्स, सेपल्स आपका ग्रीन वाला पार्ट था फ्लावर के नीचे, पेटल्स कलरफुल पार्ट था, stamen male part and stigma style ये क्या होगा? फीमेल पार्ट था। तो इन सब का तो कोई काम नहीं है अब, क्योंकि फर्टिलाइजेशन मेन काम सीड बनाना था, वो तो बन गया। तो ये क्या होगा? सब सूख जाएगा एंड फॉल ऑफ, झड़ जाएगा, ठीक है। Only the ovary is left behind, क्योंकि ओवरी तो किसमें बदल गया? फ्रूट में बदल गया, सिर्फ फ्रूट बच जाता है और उसके अंदर seed. So at the place on plant where we had flower originally, जहाँ पे पहले फ्लावर था अब वहाँ पे क्या हो गया? फ्रूट आ गया। Now we have fruit which, which is the ovary, जो क्या था? ओवरी का ही डेवलप पार्ट था, ठीक है। फ्लावर uh, का सारा पार्ट झड़ गया, सिर्फ क्या बचा उसका? ओवरी, जो कि फ्रूट में बदल गया था। तो आपको एग्जाम्पल ये क्या है, जैसे एप्पल क्या है? फ्रूट है, इसके अंदर सीड्स होंगे, दिख रहा है। तो ये क्या हो गया आपका, ये एग्जाम्पल हो गया। जैसे पी है तो पी पॉड, पॉड, पॉड मतलब क्या होता है? ये जो ऊपर का जो छिलका है ये क्या है? ये फ्रूट है, ठीक है। पी क्या है? सीड है, इसको मत बोले ना कि ये फ्रूट है, समझ में आया? नेक्स्ट है a fruit protects the seed. Fruit का काम क्या है? सीड को प्रोटेक्ट करना, ठीक है। Some fruits are soft, sweet and juicy like mango and oranges, but some fruit are hard, dry and woody like peanuts, almonds. इसी से, इसीलिए तो उसको ड्राई फ्रूट्स बोला जाता है ना। ऑब्वियस सी बात है, आप खुद ही दिमाग लगाओ, हार्ड एंड ड्राई पीनट्स है, आलमंड्स है, तो इसको क्या बोला जाता है? ड्राई फ्रूट बोला जाता है, क्योंकि वो हार्ड होता है और कुछ फ्रूट सॉफ्ट होते हैं। देखो ये एक बात नहीं है कि ये सिर्फ प्रोटेक्शन ऑफ सीड ही करता है। देखो फ्रूट इसलिए बनता है ताकि सीड डिस्पर्स हो जाए। डिस्पर्सल ऑफ सीड आपने प्रीवियस क्लास में पढ़ा होगा, I hope, अगर नहीं पढ़ा है तो मैं बता देती हूँ। सीड का डिस्पर्सल होने का मतलब है सीड को एक जगह से दूसरी जगह पे भेज देना किसी के भी थ्रू। जनरली ये किसके थ्रू होता है? बर्ड्स के थ्रू होता है, एनिमल्स के थ्रू होता है, जो कि फ्रूट खा के उसका सीड कहीं और फेंक देते हैं। उससे क्या होता है, उस जो जहाँ पे सीड गिरा वहाँ पे कुछ टाइम वो जर्मिनेट कर जाएगा। जर्मिनेट मतलब वहाँ से छोटा पौधा निकलेगा और धीरे धीरे वो ट्री में बदल जाएगा। तो ओवर इस चीज़ के लिए भी होता है ताकि डिस्पर्सल हो सके। तो जैसे कि मैंने बोला था कि नेक्टर जो होता है वो एक तरीके का अवार्ड होता है ताकि वो पॉलिनेशन करवा सके, जो बीज इंसेक्ट कर रहा है कि उसके बदले में उसको क्या देता है, नेक्टर प्रोवाइड करता है। सेम टू सेम ये फ्रूट भी एक तरीके का अवार्ड ही हो गया जो वो प्रोवाइड करता है आ, एक काम करने के लिए एनिमल को, वो काम क्या होता है, सीड का डिस्पर्सल करवाना, ठीक है। सीड का डिस्पर्सल होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर सीड उस मेन प्लांट के नीचे ही गिर जाता है तो उसको प्रॉपर अमाउंट में स्पेस नहीं मिल पाएगा, सनलाइट नहीं मिलेगा और भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाएंगे, जिसकी वजह से उसका ग्रोथ पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और जितने भी सीड है उसमें से कम ही सीड ग्रो कर पाएंगे। सो, बेटर और हेल्दी ग्रोथ के लिए प्लांट को उसका डिस्पर्सल बहुत ज़रूरी है, ओके। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, a seed is the reproductive unit of a plant. Reproductive unit है क्योंकि देखो यही आगे जाके क्या करता है, दूसरे पेड़ में न्यू प्लांट में ग्रो करता है ना, which can be use to be grow a new plant. The seed contain a baby plant. Seed भी क्या होता है, एक बेबी प्लांट होता है जिसको एम्ब्रियो, ये मैं पहले भी बता चुकी थी, जिसको आप एम्ब्रियो भी बोल सकते हो। And food for the baby plant. देखो सीड में जब बेबी प्लांट है तो बेबी प्लांट को फूड भी तो चाहिए, बिना उसके तो वो जिंदा नहीं रह सकता। तो क्या देखो इतना सारा पार्ट जो आपको सीड का दिख रहा है ये सब फूड इसके अंदर है, सिर्फ ये स्मॉल वाला पार्ट ये आपको जो दिख रहा है ये क्या है, बेबी प्लांट है, जो कि दो पार्ट्स में होता है। जैसे देखो प्लूम्यूल, इससे क्या निकलेगा आपका, इससे निकलेगा शूट, शूट वाला पार्ट, ठीक है। एंड रेडिकल आप आर फॉर याद रख सकते हो, इससे क्या निकलेगा, रूट वाला पार्ट, ठीक है। ये पूरा पार्ट क्या है, कॉटिलेडन्स बोला जाता है, ये आपको पहले से पता है, जिसको आपको सीड लीव्स भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। सीड लीव्स दो है ना, तो सीड लीव्स बोलेंगे। कंटेंट फूड, इसमें क्या रहता है, फूड रहता है। सीड कोट आपको पता है, ऊपर वाले कवरिंग को बोलते हैं। Okay, the part of the baby plant in seed which develop into shoot with the leaf is called plumule. Shoot with the leaf का मतलब क्या हुआ, इसमें से तना निकलेगा, स्टेम निकलेगा और उसके ऊपर लीफ भी निकलेगा, वो वाला पार्ट क्या कहलाता है, प्लूम्यूल। ये वाला आपको दिख रहा है, ये वाला जिसमें पत्ता जैसा ये बनाया ही हुआ है, और रेडिकल नीचे की तरफ यानी रूट है तो ऑब्वियस बात है नीचे की तरफ ग्रो करेगा, और ये क्या होगा, ऊपर की तरफ ग्रो करेगा। तो and the part which develop into root is called radicle. Next है the part of seed which contain stored food for the baby plant, इसको क्या बोलेंगे, कॉटिलेडन्स। ओके, तो इसका एग्जाम्पल क्या है, wheat grains, gram, corn, pea, bean, ये सब क्या है, सारे के सारे सीड्स है। The baby plant inside present inside a seed in the inactive state यानी डॉर्मेंट स्टेट, यानी कि अभी ये सब आप देखते हो, ये सब चना जो रखा रहता है आप काफ़ी दिन तक रखा रहता है, लेकिन जैसे ही आप उसको फुलाते हो, पानी में डालते हो, कुछ टाइम बाद अगर उसको निकाल के ऐसे ही रख दोगे तो उसमें से क्या होगा, जर्मिनेट करने लगेगा, उसमें से रूट निकलने लगेगा। तो वही है कि अभी क्या इनएक्टिव स्टेट में है, जब तक इसको प्रॉपर कंडीशन नहीं मिल जाता। तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, इसको प्रॉपर अमाउंट ऑफ एयर यानी कि ऑक्सीजन चाहिए, वार्म चाहिए और वाटर चाहिए, तभी इसका germination पॉसिबल है। नहीं मिलेगा तो डॉर्मेंट स्टेट में ही रहेगा, ठीक है। When the seed gets suitable condition, air, water, air, warm, etc, it germinates and new plant grow out of the seed. जैसे कि मैंने बोला, the plant, the parent plant reproduces more plants like itself by forming seeds through the flowers.
एक प्लांट जो कि सीड बना रहा है, उसका सीड से आप अगर आप बोओगे तो सेम प्लांट उसी टाइप का प्लांट निकलेगा ना। ऐसा तो थोड़ी है कि आप मैंगो का लगाओगे तो उस लीची का निकल जाएगा, ये तो पॉसिबल नहीं है ना। तो वही यहाँ पे बोलना चाह रहा है कि ये अपने जैसा ही ग्रो करवाएगा प्लांट, कैसे क्या करके, सीड बना के। नेक्स्ट है GERMINATION ऑफ सीड। GERMINATION का मतलब समझते हो, सीड से छोटा पहले प्लांटलेट निकलेगा, यानी छोटा पौधा निकलेगा, फिर वो वही प्रोसेस क्या है, germination of seed. The seed obtained from plant usually very dry, सूखा होता है ना, तो ड्राई स्टेट यानी कि आप ऐसे ही बोल सकते हो डॉर्मेंट स्टेट में है अभी। The seed can remain alive, जिंदा रह सकता है, but inactive for long period. ऐसा आप बोल सकते हो कि जिंदा है लेकिन सोया हुआ है, इनएक्टिव स्टेट में, ठीक है। They are said to be dormant. When a seed gets water, air and warmth, तो वो क्या होगा, ग्रो करना स्टार्ट कर देगा। When a seed become to grow is said to be germinate. जब ये ग्रो करना स्टार्ट करता है तो हम लोग क्या बोलते हैं कि जर्मिनेट कर रहा है, इसमें से न्यू प्लांट निकल रहा है। तो beginning of growth of the seed, यानी कि सीड ग्रो कर रहा है, स्टार्ट कर रहा है, उसको GERMINATION बोला जाता है। GERMINATION स्टार्ट कैसे होता है, when the seed absorb water, swell and burst through the seed coat. तो ये मैंने अभी कुछ देर पहले ही बोला था, जैसे कि आप चना रखते हो और उसको फुलाते हो तो पानी में डालते हो, उसके बाद उसको निकाल दोगे तो वो क्या GERMINATION करने लगता है। तो यही तो मैं भी बोल रही थी जो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये इसका स्टार्ट कब होता है, जब उसको पानी में रखते तो वो ऑब्जर्व कर लेता है, स्वेल कर जाता है। देखते हो ना कुछ देर बाद चना क्या होता है, फूल जाता है, क्योंकि क्या होता है वो एब्जॉर्ब कर लेता है उसको, ठीक है। एंड बर्स्ट, बर्स्ट का मतलब वो सीड नहीं फटता, सीड के ऊपर का जो सीड कोट है वो फटता है, ठीक है। उसके थ्रू क्या निकलेगा, पहले रूट निकलेगा फिर शूट निकलेगा, ये आपको ध्यान रखना है। The water help the enzyme to function in the seed. तो ये जो वाटर जो ऑब्जॉर्ब कर रहा है ये एंजाइम को फंक्शनली एक्टिव कर देता है, यानी कि उसमें जो एंजाइम प्रेजेंट है उसको एक्टिव कर देगा। इस एंजाइम से होगा क्या एक्टिव होने के बाद, एंजाइम क्या करेगा, digest the stored food. Embryo जो अभी स्लीपिंग स्टेट में था, प्लांट जो बेबी प्लांट था मतलब वो स्लीपिंग स्टेट में था, तो वो क्या करेगा, उसको खाना चाहिए। अगर वो GERMINATION करना स्टार्ट करेगा, ग्रो करेगा, तो ये क्या है, digest the stored food. Stored food कहाँ था, कॉटिलेडन्स में था, तो वो डाइजेस्ट करना स्टार्ट करेगा एंड मेक इट सॉल्यूबल। तो जब ये खाना को उसके यूज़ के लिए ला रहा है, खाने को जो स्टोर में था, कॉटिलेडन में स्टोर था, अब उसको क्या करेगा, यूज़ करेगा ग्रोथ के लिए। कौन ग्रोथ कर रहा है, baby plant. This soluble food make the radicle and plumule present in the seed to grow. उसके अंदर पहले से प्रेजेंट था ना बेबी प्लांट में, अभी आपने देखा था डायग्राम में। तो वो क्या करेगा, ग्रो करेगा। ऑब्वियस सी बात है, ग्रो करने के लिए क्या चाहिए, कोई भी प्लांट या कोई भी एनिमल ग्रो करेगा तो उसको एनर्जी चाहिए। एनर्जी किससे मिलेगा, फूड से। तो फूड को एनर्जी में बदलना होगा ना, तो बदलेगा किससे, तो एंजाइम्स के थ्रू। एंजाइम किससे मिल रहा है, जब वो पानी में जाएगा, तो पानी में जाएगा तो उसका एंजाइम एक्टिवेट हो जाएगा, है ना। अभी आपको क्लियर हो गया होगा। The germination of a bean seed is shown in figure number 54, जो कि बैक में है।
ठीक है, वो मैं भी दिखा दूँगी। The radicle of the seed grow first to form the root. ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जब से, जब सीड ग्रो करना स्टार्ट कर रहा है, जब आप उसको बोओगे तो सबसे पहले उसमें से क्या निकलता है, रूट या शूट? तो रूट, ठीक है, तो रूट है तो किससे निकलेगा, रेडिकल से ना। The root push down into the soil, obvious सी बात है रूट ऊपर तो नहीं निकलता, सॉइल के नीचे ही जाएगा ना। And begin to absorb water and mineral from the soil. Root का क्या काम है, वाटर एब्जॉर्ब करना, मिनरल एब्जॉर्ब करना, तो वही करेगा। After the plumule grow upward, plumule से क्या निकल रहा था, शूट, तो कहाँ निकलेगा, शूट यानी स्टेम और पत्ता निकलेगा, लीव्स, तो ऊपर ही जाएगा। To form the shoot, the shoot and root grow further, फिर दोनों एक साथ बढ़ेगा, ग्रो करेगा। When the shoot comes up above the ground it develop green leaves. जैसे ही शूट स्टेम निकलेगा थोड़ा सा, उसमें से क्या होगा, पत्ता निकलना स्टार्ट होगा। अब क्या है, जब पत्ता निकल गया तो फोटोसिंथेसिस करेगा ना। The shoot begins to synthesize own food in the presence of sunlight. This seedling grow gradually and ultimate become a plant. अब फोटोसिंथेसिस हो रहा है, ये प्रोसेस कंटिन्यू होते होते क्या होगा, वो छोटा सा प्लांट अब बड़ा प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ, यहाँ आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, सीड जर्मिनेट कर रहा है, ठीक है, बीन प्लांट का, जो कि मैंने बोला था कि नेक्स्ट पेज में है। देखो यहाँ से क्या निकल रहा है, सीड कोट क्या हुआ, आपने इसमें मिट्टी में डाला, फिर मिट्टी में आप पानी डालोगे तो पानी के प्रेजेंस से ये स्वेल हो जाएगा, स्वेल हो जाएगा तो इसमें जो फूड स्टोर्ड है वो क्या होगा, धीरे धीरे इसको एनर्जी देगा और इसका ग्रोथ करवाएगा, किसका, रूट और शूट दोनों का। तो पहले क्या निकलता है, root, radicle grow to form root, और रूट कहाँ, नीचे ज़मीन में ही निकलेगा ना, डाउनवर्ड, ठीक है। फिर क्या निकलेगा, शूट निकलेगा। तो यहाँ देखो सेकंड में क्या है, शूट निकलना स्टार्ट कर रहा है, तो शूट किससे निकलेगा, प्लूम्यूल से निकलेगा। तब तक रूट और भी ग्रो कर गया। अब देखो क्या है, तो रूट और ग्रो किया, रूट हेयर्स आ गया ताकि वाटर एंड मिनरल एब्जॉर्ब कर सके। फिर शूट थोड़ा और निकला, आपको दिख रहा होगा नेक्स्ट में क्या है कि इसमें से फिर लीव्स निकलना स्टार्ट हो गया। अब लीव्स निकलेगा तो ये फोटोसिंथेसिस करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा, फिर करते करते क्या होगा, जल्दी जल्दी फास्ट ग्रो करेगा, और भी इसमें से रूट्स निकलना स्टार्ट हो जाएँगे, इसमें से और लीव्स और शूट निकलना स्टार्ट हो जाएँगे, और फिर ये फाइनली एक प्लांट में और या फिर एक ट्री में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो I hope ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। बाकी का नेक्स्ट वीडियो में।